प्रिय विद्यार्थियों, आज हम EE206 इलेक्ट्रिकल मशीन फर्स्ट में PRINCIPLE OF DC GENERATOR की बात करेंगे। PRINCIPLE OF DC GENERATOR या डीसी जनरेटर किस प्रिंसिपल पे काम करता है उसकी बात करेंगे, वो किस प्रकार से उसमें ईएमएफ इंड्यूस होता है, इस विषय पर आज हम चर्चा करेंगे। डीसी जनरेटर क्या होता है पहले हम इसको समझने की कोशिश करें। इसके पहले भी हमने कुछ लेक्चर हुए हैं उसमें इस बात को अच्छे से समझा दिया है, लेकिन फिर पुनः एक बार यहाँ से हम शुरू करते हैं कि DC generator is an electromechanical energy conversion device. The working principle of DC generator is, ये एक इलेक्ट्रोमैकेनिकल यानी कि मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट करती है। मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए जिस डिवाइस को हम काम में ले रहे हैं, इस डिवाइस का नाम है डीसी जनरेटर। ये फैराडे के नियम पे कार्य करती है। फैराडे ने सबसे पहले ये बताया कि जब भी चुंबकीय क्षेत्र में कोई कंडक्टर या कोयल रखी होगी, कंडक्टिव कोयल रखी होगी और उसमें फ्लक्स लिंकेज में परिवर्तन होता है या फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो उसमें ईएमएफ इंड्यूस होगा, उसमें विद्युत वाहक बल प्रेरित होगा। उसके बाद फैराडे ने ही अपने सेकंड नियम में उसको और संशोधित करके आगे बढ़े कि जो ईएमएफ इंड्यूस होगा उसकी मात्रा परिवर्तन की, फ्लक्स में परिवर्तन की दर के बराबर होगा या rate of change of flux के बराबर होगा। इसके बाद लेंज ने उसको संशोधित किया और लेंज ने कहा कि ये जो फ्लक्स में परिवर्तन के या फ्लक्स और ईएमएफ इंड्यूस होने के मामले में विषय में जो दोनों नियम फैराडे ने बनाए बिल्कुल सही हैं, लेकिन उन्होंने उसकी दिशा की बात की कि उसकी जो दिशा होगी वो विपरीत होगी, यानी जिस कॉज से, जिस कारण से उसकी उत्पत्ति हुई है वो उसका विरोध करेगा। ये उसके बाद उसने लेंज ने संशोधन किया। तो यहाँ चूँकि डीसी जो जनरेटर है वो डीसी जनरेटर में मैग्नेटिक फील्ड होता है, उस मैग्नेटिक फील्ड में हम एक कंडक्टर कोयल होती है, उस कंडक्टर कोयल को प्लेस करते हैं और उसको किसी भी एक्सटर्नल मीन से हम उसको रोटेट करते हैं। जब वो कंडक्टर को हम रोटेट करते हैं, कोयल रोटेट होती है, तो कोयल के रोटेट होने के कारण उसमें फ्लक्स जो कट होता है वो फ्लक्स के कट होने में या फ्लक्स में परिवर्तन होता है और उस फ्लक्स में परिवर्तन होने के कारण उसमें ईएमएफ इंड्यूस होता है। जो ईएमएफ होता है उसकी मात्रा फैराडे के नियम ने जैसा बताया था D phi by D T के प्रोपोर्शनल होती है। उसको बाद में हम अलग से उस ईएमएफ इक्वेशन को डिराइव करेंगे, लेकिन आज केवल हम इतना सा ही बता रहे हैं कि वो फ्लक्स में परिवर्तन के अनुक्रमान, परिवर्तन की दर के अनुक्रमानुपाती होता है या फ्लक्स के परिवर्तन की दर के समान होता है। बाद में साथ में जब फ्लेमिंग ने उसकी ईएमएफ की दिशा को भी बताया डीसी जनरेटर के केस में कि जो डीसी जनरेटर है उस डीसी जनरेटर में अंदर एक कोयल है, उस कोयल आर्मेचर की जो कोयल है उस आर्मेचर की कोयल को अगर हम या आर्मेचर को किसी तरीके से घुमाते हैं तो कोयल घूमेगी और उसमें ईएमएफ इंड्यूस होगा। लेकिन उस ईएमएफ की जो दिशा होगी, इंड्यूस ईएमएफ की जो दिशा होगी, वो इंड्यूस ईएमएफ की दिशा को हम फ्लेमिंग्स के राइट हैंड रूल से बताते हैं। फ्लेमिंग ने, आप जानते हैं, दो रूल दिए थे मैग्नेटिक फील्ड में गतिमान चालक के लिए या मैग्नेटिक फील्ड में करंट कैरिंग कंडक्टर के लिए। तो यहाँ फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल हम काम में लेते हैं। जनरेटर के केस में राइट हैंड रूल काम में लेते हैं। जब हम मोटर की बात करेंगे तो हम लेफ्ट हैंड रूल काम में लेंगे। राइट हैंड रूल बहुत सिंपल, जैसा आपने पहले भी हमने बताया है, पुनः एक बार थोड़ा सा इसको मैं समझा दूँ कि ये मेरी जो इंडेक्स फिंगर है, अनामिका है, अनामिका फील्ड की दिशा को बताती है। जो थंब है वो थंब मैकेनिकल रोटेशन को या रोटेशन की डायरेक्शन को बताती है, कंडक्टर के मूवमेंट की दिशा को बताती है। और जो मेरी मिडिल फिंगर है, ये मिडिल फिंगर हमेशा इलेक्ट्रिकल सिग्नल की डायरेक्शन को बताती है या ईएमएफ की डायरेक्शन को बताती है। हम तीनों इनको एक दूसरे को 90 डिग्री पे प्लेस करते हुए सबसे पहले हम इंडेक्स फिंगर, इंडेक्स फिंगर को फील्ड की दिशा में और जो मेरा अंगूठा है इस अंगूठे को रोटेशन की डायरेक्शन में, कंडक्टर के मूवमेंट के डायरेक्शन में, कंडक्टर जिस डायरेक्शन में फोर्स फील कर रहा है मैकेनिकल सोर्स के कारण, मैकेनिकल एनर्जी के कारण, उन दोनों की तरफ अगर हमने इसको सेट कर दिया तो जो मिडिल फिंगर है वो मिडिल फिंगर ऑटोमेटिकली ईएमएफ की दिशा को बता देगा। इसको समझने के लिए हमने आगे ये एक डायग्राम हमने काम में लिया है जिसमें दो नॉर्थ और साउथ पोल के बीच में एक कंडक्टर कंडक्टर कोयल है। इस कोयल के जो दोनों हाफ है, एक ए ए डैश दूसरा बी बी डैश, यानी एक हाफ ए ए डैश है और दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड है, क्योंकि आर्मेचर में भी कंडक्टर्स प्लेस होते हैं, वो एंड रिंग्स के माध्यम से एंड में वो एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं। तो हमने पहले स्टार्टिंग पोजीशन को ही लिया हुआ है कि स्टार्टिंग पोजीशन है वो मैग्नेटिक फील्ड के कोयल परपेंडिकुलर रखी हुई है, यानी मैग्नेटिक फील्ड और उसके बीच में जो एंगल है वो 90 डिग्री का है। जब 90 डिग्री का एंगल है इस वक्त उसमें मैक्सिमम फ्लक्स पास होता है, उस वक्त उसमें मैक्सिमम फ्लक्स पास होता है। और जैसे ही हमने इसको रोटेशन दिया, रोटेशन की दिशा इस केस में हमने एंटी क्लॉकवाइज दिखा रखी है, जिसको कि ग्रीन कलर के एरो से इंगित किया हुआ है। तो जैसे हमने इसको एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट किया, मान लीजिए पहले 90 डिग्री पे था, अब उसके बाद उसका एंगल 89 डिग्री बनता है। तो जैसे वो 89 डिग्री पे आएगी तो उसमें कुछ लाइन ऑफ फोर्स कट होंगी। पहले मान लीजिए 100 लाइन ऑफ फोर्स पास होती थी, अब 98 रह जाएंगी, 97 रह सकती है, जितनी भी होंगी। लेकिन जैसे ही उसमें मान लीजिए मैं और एक्यूरेटली आपको समझाने की प्रयास करता हूँ कि मान लो पहले नब्बे बल रेखाएँ उसमें से पास होती है, जैसे हमने इसको एक डिग्री टर्न किया उसमें सब 89 बल रेखाएँ पास होगी, क्योंकि हमने एक डिग्री के रोटेशन किया तो एक मान लीजिए 89 पास हो गए, तो 90 के कंपेरिजन में 89 फ्लक्स में परिवर्तन हुआ और फ्लक्स में परिवर्तन होने के कारण ईएमएफ इंड्यूस हुआ। क्योंकि 90 की तुलना में जो 89 है वो परिवर्तन एक का हुआ, इसलिए ईएमएफ की मात्रा बहुत कम होगी, दर जो है वो बहुत कम है 90 के कंपेरिजन में एक, और इस प्रकार से इसमें जो ईएमएफ इंड्यूस होना शुरू होगा। क्योंकि प्रथम पोजीशन जिस हमने जिस स्लाइड को मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, इस पोजीशन में यहाँ पर बहुत स्पष्ट रूप से चूँकि स्थिर अवस्था में अभी है और स्थिर अवस्था में जब ये 90 डिग्री पे है तो 90 डिग्री में मैक्सिमम फ्लक्स पास हो रहा है, इसमें किसी प्रकार का रोटेशन फिलहाल नहीं है। तो उस कंडीशन में जो बल्ब होगा उस बल्ब में आ, किसी प्रकार का करंट फ्लो नहीं होगा या इसमें ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा। जैसे ही हमने इसको थोड़ा घुमाया, घुमाने के बाद इसमें ईएमएफ इंड्यूस होना शुरू होगा और ईएमएफ के इंड्यूस होने के बाद जैसे जैसे ये आगे की तरफ बढ़ेगी, जैसे मान लीजिए ये सेकंड वाला डायग्राम है, इस डायग्राम में जब ये घूमते घूमते 90 डिग्री पे आ जाएगी तब इसमें लाइन ऑफ फोर्स जो होगी वो मैक्सिमम परिवर्तन होगा, यानी जब जीरो डिग्री पर हो जाएगी तब जीरो पास होगी और जब एक डिग्री पर होगी तब एक होगा, यानी जीरो के कंपैरिजन में एक या एक के कंपैरिजन में जीरो जो है बहुत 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 सामान्यतया परिवर्तन तो एक लाइन ऑफ फोर्स का है, लेकिन रिलेटिव परिवर्तन है या तुलनात्मक परिवर्तन है वो ज़्यादा बड़ा परिवर्तन है, इसलिए यहाँ इस कंडीशन में उसमें जो ईएमएफ इंड्यूस होगा वो ईएमएफ मैक्सिमम होगा। और जो बी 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 कंडक्टर है उस बी बी कंडक्टर जो होगा वो नॉर्थ साउथ पोल के समीप आ गया और जो ए कंडक्टर है वो ए कंडक्टर नॉर्थ पोल के समीप आ गया। बी बी कंडक्टर में से जो करंट है वो करंट इसमें से पास होगा और पास होने के बाद यहाँ से निकल के और बल्ब को जलाता हुआ ये वापस उस रास्ते से रिटर्न हो जाएगा। उसके बाद हमने फिर इसको घुमाया तो अब पोजीशन बिल्कुल बदल गई है। पहले ए कंडक्टर जिसको हमने एक रेड कलर में दिखा रखा है वो ऊपर की तरफ था, बी बी कंडक्टर जिसको हमने ब्लू कलर में दिखा रखा है वो नीचे की तरफ था, इसलिए इसमें अब जो परिवर्तन है वो नाइन्टी डिग्री पर आ गया। नाइन्टी डिग्री पर आने के बाद अब इसके बाद जब हमने अगली पोजीशन में आए तो यहाँ पे जब 180 डिग्री पर हम आते हैं तो 180 डिग्री पर आने पर इसमें जो बीबी है वो पहले नीचे था, ये ऊपर की तरफ आ गया और ए कंडक्टर जो रेड कलर से दिखा रहा है वो नीचे की तरफ चला गया और एंगल इसका जो हो गया वो 90 डिग्री हो गया। इस पोजीशन में भी करंट जो होगा वो जीरो होगा क्योंकि मैक्सिमम फ्लक्स जो है वो इसको कट कर रहा है, लेकिन इसमें से जो परसेंटेज परिवर्तन है वो बिल्कुल न्यूनतम हो गया, तो इस पोजीशन में भी इसमें जो करंट होगा वो जीरो होगा। अब जब हमने उसको अगेन रोटेट किया तो धीरे धीरे इसमें फ्लक्स की मात्रा कट होना शुरू हो गई। फ्लक्स की मात्रा कट होने से इसमें ईएमएफ इंड्यूस होना शुरू हो जाएगा और ईएमएफ इंड्यूस होने से जो करंट की दिशा है वो करंट की दिशा पहले बी जो कंडक्टर था वो साउथ पोल साउथ पोल के समीप था तो करंट की दिशा उधर से फ्लो हो रही थी। अब उसके बाद जो बी कंडक्टर है वो बी कंडक्टर नॉर्थ पोल पे चला गया और इसलिए करंट जो है वो नॉर्थ पोल से समीप होकर, यानी कि धारा की दिशा इसमें विपरीत हो गई। इस प्रकार से ये पूरी एक साइकिल कंप्लीट होने पर इसमें पूरा वोल्टेज इंड्यूस हो जाता है, ईएमएफ इंड्यूस हो जाता है। और चूँकि इसकी गति निरंतर परिवर्तन होते हुए एंगल बदलता रहता है, इसलिए साइनोसॉइडल वेवफॉर्म बनाता है। जो साइनोसॉइडल वेवफॉर्म होता है वो इस प्रकार का हुआ, यानी सबसे पहले जीरो से वोल्टेज इंड्यूस होना स्टार्ट हुआ और चूँकि जब वो नाइन परपेंडिकुलर पोजीशन में थी, उस परपेंडिकुलर पोजीशन में इसमें ज़ीरो रहा। उसके बाद जैसे जैसे हमने उसको परिवर्तन किया तो इससे ई एम एफ इंड्यूस होता चला जाएगा। जब वो हॉरिजॉन्टल पोजीशन में आ गया था कोयल मैग्नेटिक फील्ड के, उस कंडीशन में maximum E M F induce होगा और वो जो कोयल की पोजीशन होगी वो 90 डिग्री पर होगी। उसके बाद अगेन जब हमने उसको घुमाया तो धीरे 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 उस पर कम होना शुरू हुआ और 180 डिग्री की पोजीशन पे वो अगेन उसके साथ 90 डिग्री पे आ जाता है। केवल पहले जो कंडक्टर ऊपर था वो कंडक्टर नीचे चला गया, जो पहले कंडक्टर नीचे था वो कंडक्टर ऊपर चला गया। इस प्रकार से कम होना शुरू होता है, फिर मैक्सिमम पोजीशन हो जाएगी और मैक्सिमम यानी मैग्नीट्यूड तो मैक्सिमम होगा लेकिन वो नेगेटिव डायरेक्शन में होगा, तो उसकी उतना ही ई एम एफ इंड्यूस होगा जितना पॉजिटिव डायरेक्शन में इंड्यूस हुआ था। और जैसा हमने जीरो और 180 डिग्री एंगल पे देखा था कि कंडक्टर जो ऊपर था वो नीचे चला गया, जो कंडक्टर नीचे था वो ऊपर चला गया। इसी प्रकार से 90 और 270 डिग्री के एंगल पे हम देखते हैं कि जो कंडक्टर पहले नॉर्थ पोल पे था अब वो साउथ पोल पे चला गया, जो कंडक्टर साउथ पोल के समीप था वो नॉर्थ पोल के समीप चला गया। और अगेन हम जो उसको रोटेशन देते हैं तो जब 360 डिग्री पे चला जाता है तब ये जीरो ई एम एफ इंड्यूस होता है। इस प्रकार से इसमें जो ई एम एफ है वो ई एम एफ इंड्यूस होता है। ये हम जो फिलहाल ये बात कर रहे हैं ये एक कोयल की बात कर रहे हैं। इस प्रकार से चूँकि आर्मेचर में बहुत क्लोज विसिनिटी में काफ़ी सारे एक के बाद दूसरा तीसरा ऐसे लगातार बहुत सारे कंडक्टर रखे हुए हैं और एक ही स्लॉट में भी एक से अधिक कंडक्टर रखे होते हैं। तो इस प्रकार से कई सारे हर एंगल पे कई सारे इसमें ई एम एफ इंड्यूस होगा और ई एम एफ इंड्यूस होगा तो उसकी जो वेवफॉर्म होगी वो वेवफॉर्म एक प्रकार से बहुत पास पास हो जाएगी। और बाद में हम कम्यूटेटर के माध्यम से, कम्यूटेटर की सहायता से इसकी जो डायरेक्शन है, क्योंकि डीसी मशीन में हम जो कम्यूटेटर सेगमेंट्स काम में लेते हैं उनका पर्पज़ ही ये है कि कम्यूटेटर ऐसी वोल्टेज सिग्नल को या ऐसी करंट को डीसी में कन्वर्ट करता है। तो वो एक्चुअली डीसी में नहीं करता, वो बेसिकली उसको एसी इसको यूनिडायरेक्शनल बता देता है। यानी यहाँ जो मैं इस डायग्राम में आपको दिखा रहा हूँ वो अगला डायग्राम मैंने ले लिया, लेकिन इसमें जो जीरो से बढ़ते हुए मैक्सिमम, उसके बाद वन एट्टी पे जीरो, फिर जब वन एट्टी से वन सेवेंटी पे माइनस होगा, ये ये साइकिल भी, ये वेवफॉर्म का ये पार्ट भी बिल्कुल एग्जैक्टली जैसे जीरो टू वन एट्टी था ऐसा कैसा ही ऊपर ही चला जाएगा, क्योंकि कम्यूटेटर ने उसकी दिशा को बदल दिया है। और इस प्रकार से हम एक करंट पे पल्सेटिंग, एक करंट पे यूनिडायरेक्शनल वेवफॉर्म प्रोड्यूस होगा। क्योंकि उसमें नंबर ऑफ कोइल्स काफ़ी सारी हैं, इसलिए हर कोयल एक दूसरे के बहुत समीप है, तो वो जो ई एम एफ प्रोड्यूस होगा वो ई एम एफ डी सी प्रकार का होगा, कांस्टेंट टाइप के नेचर का होगा। हम ज़्यादा डिटेल तो इसकी जब E M F equation derive करेंगे अलग से तब इसकी हम बात करेंगे, लेकिन हम केवल इस इक्वेशन, इस फॉर्मूले की फ़िलहाल केवल बात कर रहे हैं कि जो ई एम एफ इंड्यूस होगा इस प्रिंसिपल से, या जो डीसी जनरेटर में ई एम एफ उत्पन्न होगा, वो ई एम एफ की मात्रा phi Z N, phi Z N P upon sixty A के बराबर होगा। यहाँ फाई पर पोल फ्लक्स है जो कि वेबर्स में हम मेजर करते हैं, जेड नंबर ऑफ कंडक्टर्स है, पी नंबर ऑफ पोल्स है, दो पोल की मशीन है, चार पोल की मशीन है, और एन स्पीड या रोटेशन की जो गति है उसको इंगित करता है। यहाँ एन जो है वो आरपीएम में है, रोटेशन पर मिनट में है, है ना। अगर यहाँ अगर आरपीएम की जगह हम आर, आरपीएस में लिख देंगे, रोटेशन पर सेकंड में लिख देंगे, तो हमने जो सिक्सटी से इसको डिवाइड किया हुआ है उसकी आवश्यकता नहीं है, फिर हम सीधा अपॉन ए कर देंगे। और ए चूँकि हम एक जो कंडक्टर है, ये जो ई एम एफ इंड्यूस हो रहा है वो प्रति कंडक्टर हो रहा है, और वहाँ कंडक्टर्स जो आपस में एक दूसरे से कोयल बना रहे हैं, और फिर वो कई सारी कोयल्स आपस में एक दूसरे से पैरेलल कॉम्बिनेशन में जुड़ी हुई है। तो हम जिस वाइंडिंग, आर्मेचर की वाइंडिंग को जिस फैशन में करते हैं, जिस डिज़ाइन में करते हैं, इसके पहले के लेक्चर में आप जान चुके हैं कि वाइंडिंग आर्मेचर में दो प्रकार के हम काम में लेते हैं, लेप और वेव। तो उस लेप और वेव वाइंडिंग में जिस प्रकार का हम कनेक्शन बनाते हैं उसके अनुसार इसमें नंबर ऑफ पैरेलल पाथ बन जाते हैं और एक ही वैल्यू उसके अनुसार बदल जाती है। जैसे अगर लेप वाइंडिंग होगी तो ए की वैल्यू नंबर ऑफ पोल्स के बराबर होगी, और अगर वेव वाइंडिंग होगी तो ए की वैल्यू हमेशा फिक्स होगी, जितना चाहे कुछ भी हो, लेकिन उसकी जो वैल्यू होगी वो हमेशा फिक्स होगी। ये मुझे लगता है ये आपके लिए पर्याप्त है। उसके बाद अगली क्लास में हम इसकी ई एम एफ इक्वेशन को कैसे डिराइव करते हैं उसकी बात करेंगे, और इसको आप ध्यान से पढ़ें एक बार और देखें। कोई किसी प्रकार की कोई असुविधा हो तो मेरे से व्हाट्सएप के माध्यम से या किसी भी तरीके से मेरे से संपर्क करके आप अपने डिस्कशन मेरे पास भेज सकते हैं। धन्यवाद।